प्रेंस आज मैं आप लोगों के लिए एक और तोर्ण पट्टी का डिजैन लाई हूं जिसके लिए मैं फोर पलाय का ओल और दस नंबर की ग्रोशिया ले हूं तो सबसे पहले आप लोग इस तरह से चेन बनाएगा एक दो तीन चार पांच छोग शाथ अब फिर ग्रोशिया पर आपको तीन बार रूल को इस तरह से करना है और फिर ये फ़स्ट वाले चेन से आपको यहां से इस तरह से फ़स्ट ग्रोशिया फिर सकेंड ग्रोशिया फिर ट्रिपल ग्रोशिया और लास्ट में सिंपल ग्रोशिया से इसको बंद करिएगा फिर आपको यहां से इसको फूल खीचना है इस तरह से आपको एक, दो, तीन, चार, चार वार खीचने के बाद आप लोग इसको इस तरह से सिंपल क्रोश्या से बंद करिएगा तो फ्रेंस अगर आप लोग टूपला उल से बनाएगा तो छोवर सात वार खीच कर उसके बाद इसको बंद किचिएगा और फिर यहां से आपको तीन बार उलको क्रोश्या पे लपेट कर फिर यहां फर्स्ट वाले चेन से एक चेन और बनाना है ट्रिपर और यह फोर और फिर आपको इस चेन में इस तरह से सिंपल क्रोश्या बनाना है एक दो तीन चार पांच छो साथ एक साइड में आपको आठ बार डालना है अगर पतला उल में आप लोग बनाईएगा तो इधर 9 या 10 बार डाल सकते हैं और फिर हम इस साइड चेन में आएंगे और इसमें भी 8 बार सिंपल क्रोश्या बनाएंगे दो तीन चार पांच छो साथ आठ और फिर आपको यहां पर इसको इस तरह से यह जो आपको चेन दिखाई दे रहा है इहां से आपको लेकर इसको इस तरह से सिंपल क्रोश्या से रैंट करना है इस तरह से देखिये यह मेरा एक रिंग जैसा बनेगा और फिर यहां से आपको साथ चेन बनाना है दो journals चार पांचछ एक साथ और फिर तीन बार क्रोश्या पर लपटना है और फिर यहां हम बीच में इसको फिर से फर्स्ट क्रोस्या, सकेंड क्रोस्या, टिपल क्रोस्या और यह सिम्पल क्रोस्या बनाएंगे और फिर यहां से हम उल्खीचेंगे चार बार एक फिर दो तीन एक चार और इसको सिंपल क्रोसिया से बंद करेंगे और इसके अंदर में एक हमको बवल्स बनाना है फिर क्रोसिया पे तीन बार उल्खो लपेटना है और फिर हम यहां से इस तरह से फस्ट क्रोसिया सकेंड क्रोसिया टुपल क्रोसिया और यह सिंपल क्रोसिया और फिर यहां से आपको इस तरह से इस चेन के अंदर आठ बार सिंपल क्रोसिया बनाते हुए चार पांच चौर फिर साथ एक आठ और फिर हम इस साइड में आएंगे और यहां से बनाएंगे एक फिर दो तीन चार पांच छो साथ और एक आठ इस तरह से फिर हम यहां आने के बाद इसके अंदर से इस तरह से हम इसको सिंपल क्रोशिया से जोइंट करेंगे और फिर यहां से हम साथ चेन बनाएंगे और इसी तरह आगे आपका उपर यह डिजाइन दिखे बनेगा तो इस तरह से आप लोग डिजाइन को बनाते जाईएगा थोड़ा दूर में बनानने के बाद आप लोगों को दिखेंगे के फ्रेंस में थोड़ा दूर बनाई हूं तो बनने के बाद यह बहुत सुंदर लगता है तो अगर आप लोगों को मेरा ये डिजैन पसंद हो तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को एक दूसरे के साथ सेर करें और वीडियो को लाइक करें चैंक्स पोर बहुत प्राइब को विडियो ।